हेलो एवरीवन, वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल ममता मैस टुटोरियल और आज 12th क्लास में लेक्चर 76 है ये आज हम करेंगे सम प्रॉपर्टीज ओफ डेफिनेट इंटीग्रल करे बार हम डेफिनेट इंटीग्रल्स का जो सिंपल मैथड करते हैं उससे हमारे question solve करने में कुछ problems आ जाती हैं तो definite integrals की कुछ property हैं जिनका use करके हम हमारे question को थोड़ा असान मिना सकते हैं ताकि उसका integration easily हो जाए तो ये properties क्या है वो देख लीजे First property, integration from a to b f of x dx को integration from a to b f of t dt मे change कर सकते हैं x का function है तो integration with respect to x ही है और t का function है तो integration with respect to t ही है Next, क्या है property? अगर आपके पास limits a to b f of x dx हैं तो आप उन limits को change कर सकते हो a से b है, आप b से a बना सकते हो बट condition क्या है कि function का sign आपने change कर देना है Next property, integration from a to b a to b fx dx अगर आपके पास limits हैं a से लेकर b तक तो a और b के बीच में आप को c point ढूंड सकते हैं और limits को break कर सकते हैं a से c और फिर c से b integration from a to c fx dx प्लस integration c to b fx dx Next property, integration from a to b fx dx को किस में convert कर सकते हैं? integration from a to b f of a a plus b minus x dx में दोनों ही limit को add करके उसमें से x घटा सकते हैं x की जगे हम ये changing कर सकते हैं questions को solve करने में ये और ये बराबर आएंगे Next property क्या है? 0 से a f of x dx है इसको भी हम किस में convert कर सकते हैं? integration from 0 to a f of a minus x dx Next property देखिए Next property डिसकुस कर रहे हैं 0 से 2a f of x dx इसको हम क्या से लिख सकते हैं? हम इसको हम दो integration में तोड सकते हैं 0 से a और 0 से देखिए limit क्या थी? 2a थी तो 0 से a, 0 से a एक तो as it is function रहेगा और दूसरे को हम क्या लिख सकते हैं? f of 2a minus x Next two properties बहुत important है ठीक है? अगर हमारे पास function क्या दे रखा है? integration from 0 to 2a f of x dx अगर यहाँ पे हम f of 2a minus x लगाएं और y function आ रहा है तो यह आपके पास जो 2a limit है ना वो 0 से a में change हो जाएगी और 2 आ गया जाएगा चीक है? बट अगर f of 2a minus x minus fx के बराबर आ रहा है तो सीधा इसकी value क्या हो जाएगी? 0 next property में limit क्या है? minus a to a minus a to a function है अगर function आपका even function है तो 2 times 0 to a f of x dx में convert हो जाएगा और अगर odd function है तो इसकी value क्या आ जाएगी? direct 0 अब even function और odd function का मतलब अगर आपके पास function में x की जगे minus x रख दें तब भी आपके पास answer f of x रहे तो वो even function है बट अगर वो minus f of x बन जाए तो वो odd function है तो यह properties है definite integral की अब इन properties का use करेंगे देखे कैसे करते हैं example 30 evaluate आपको value निकालनी है minus 1 से 2 x cube minus x का mode dx चीक है? हमें यहाँ पे एक function दे दिया उसका modulus है limit कहाँ है minus 1 से लेकर 2 तक है अब जब हम minus 1 से लेकर 2 तक की बात करते हैं तो इसकी value change हो रही है कैसे? अगर हम कोई भी value minus 1 से 0 के बीच में ले रहे हैं तो यह आपके पास plus की रहती है बट अगर value हम 0 से 1 के बीच में कोई भी ले रहे हैं तो यह value आपके पास minus की आएगी और 1 और 2 के बीच में यह value दुबारा से plus की आएगी हम plus और minus क्यूं देख रहे हैं? यह हमारे पास mode की definition है mode x की value x ही रहती है अगर x आपके पास greater than 0 है ठीक है? बट mode x की value minus x हो जाती है अगर x आपके पास less than 0 है यानि की plus और minus की terms के लिए function क्या करता है? vary करता है इसलिए यहाँ पे हमें जो limits दी हुई थी वहाँ पे हमने इसकी value put करके देखा अगर आप 0 और minus 1 के बीच में कोई value रखते हैं तो यह आपके पास plus की quantity आती है बट 0 और 1 के बीच में कोई भी value आप रखते हैं मालो 0.1 रखके देखते हैं तब आपके पास यह value negative आएगी और 1 से 2 में यह value दोबारा आपके पास क्या आएगी? positive आएगी यानि कि minus 1 से लेकर 2 तक यह तीन तरह से behave कर रहा है तीन इस्सों में limit को हमें तोड़ना पड़ेगा minus 1 से 0 0 से फिर 1 और फिर 1 से लेकर 2 तक यह value प्लस की है तो यह modulus आपका plus करेगा यह value आपके पास negative में आ रही है तो modulus की value minus में आ गया है और यह value आपके पास क्या रही है? plus क्या रही है अब simply अब आगे असान है बिलकुल 1 by 1 integration करते जा रहे हैं upper limit minus lower limit रखेंगे remaining आपका calculation part है और हमें हमारे integration की definite value मिल जाएगी main चीज हमारे यही थी कि हमने function को देखना था कि इन limits के बीच में यह function behave कैसे करता है example 31 को discuss करते हैं अब example 31 evaluate minus pi by 4 to pi by 4 sin square x dx अब यहाँ पे हमारे पास limits कैसे है minus a to a है इस case में हम check करते हैं कि हमारा function even function है या odd function है ठीक है तो हमने x को किस से replace कर दिया minus x से x को किस से replace किया minus x से simplify किया तो यह दोबारा f of x बन गया मतलब sin square x आपके पास क्या है even function है अगर odd function आ जाता तो इसकी value direct क्या हो जाती 0 even function आ जाए तो हमारे पास क्या होता है minus a to a f x d x 2 times 0 to a f x d x में convert हो जाता है तो यहां पे भी यह 2 times 0 to a f of x d x में convert हो गया remaining हम इसमें formula लगा के integration करेंगे then upper limit minus lower limit देखी कैसे कर रहे है sin square x का formula आता है 1 minus cos 2x divided by 2 dx 2 बाहर भी था cancel out 1 का integration x cos 2x का integration sin और फिट 2x का derivative कहां जाएगा denominator में integration के बाद upper limit minus lower limit और यह हमारे पास हमारा required answer आ गया example 32 को discuss करते हैं अब example 32 evaluate 0 to pi x sin x upon में 1 plus cos square x dx यह अलग ताइप के questions है देखी इनको कैसे solve करेंगे let i इसको i मान लिया है equation 1 नाम दे लिया है अब हम एक property का use करेंगे 0 to a f of x dx integration किसके बराबर होता है 0 to a f of a minus x के तो यहाँ पे x को replace कर दीजिए pi minus x से pi minus x as it is sin 180 minus theta sin theta ही होता है cos 180 minus theta cos theta ही होता है यह आपके पास क्या आग equation 2 अब आपने equation 1 और equation 2 को add कर देना है base same है तो यह term भी add हो जाएंगी x plus pi minus में x sin x यह cancel out हो गया और pi आपके पास क्या है constant term है तो इस हम integration से बाहर ले सकते हैं यह क्या बचा 0 से pi sin x upon me 1 plus cos square x dx अब हम निकालते हैं इसका integration तो हमारे पास आच चुका है 2i equal to pi integration from 0 to pi sin x upon me 1 plus cos square x dx substitution method यूज करते हैं cos x को माल लिया t value i minus sin x dx dt के बराबर साथ में limit भी t में change कर लेते हैं जब x की value 0 है तो cos 0 1 t की value क्या आगी है 1 और जब x की value pi है तो cos pi minus 1 t की value क्या आगी है minus 1 complete x का function complete t में change हो गया with limits हमारे पास आया 2i equal to pi 1 to minus 1 minus में dt 1 plus में t square अब यहाँ पे हमने हमारे integration की property लगाई है अगर हम limit upper और lower को change कर रहे हैं तो function का sign भी change हो जाएगा यहाँ पे minus का sign था बट हमने limit अगर change की तो अब यह plus का बन गया 1 upon में 1 plus t square tangent inverse t का integration होता है upper limit minus lower limit रखी calculation part और यह हमारा answer आ गया अब discuss करते हैं next example example 33 evaluate minus 1 to 1 sine की power 5x cos की power 4x dx ध्यान रहे अगेन यहाँ पे limit क्या है minus a to a अब हम function को check करेंगे कि वो even function है या odd function है हमने x की जगे minus x रखा x की जगे minus x रखा x की जगे minus x रखा sine minus x minus sine x के बराबर होता है और 5 time है तब भी यह minus बना रहेगा बट cos minus x cos x के बराबर होता है तो हमारे पास यह आ गया minus f of x इस situation में function odd आ गया और odd function आते ही इस complete integration की value क्या हो गई है जीरो example 34 evaluate 0 to pi by 2 sine की power 4x upon sine की power 4x अब हमने क्या किया था बिलकुर सेम है देखी कैसे होगा let i equal to 0 to pi by 2 sine की power 4x upon sine की power 4x plus cos की power 4x dx अब हमने क्या किया हमने definite integral की property लगाई x को किस में change कर सकते है a minus x में pi by 2 minus x में pi by 2 minus x में pi by 2 minus x में अब हमें पता है sine 90 minus theta cos theta sine 90 minus theta cos theta cos 90 minus theta sin theta एक equation 1 है starting वाली अब equation 2i दोनों को add कर देंगे denominator same है term सीधा ही जुड जाएंगी cancel out होके क्या आ गया 1 और 1 का integration x upper limit minus middle over limit तो 2i की value क्या आ गई है pi by 2 हमें तो i की value निकालनी है वो क्या आएगी pi by 4 ठीक है बचे तो simple integration था हमारे पास हमने integration की property लगा दी उससे हमें एक और equation में ली दोनों को add करते ही simple हमारे पास क्या बचा 1 और 1 का with respect to x integration के आ गया x upper limit minus lower limit ये value आई है 2i की बच हमें तो value किसकी चाहिए थी सिरफ i की example 35 में देखते हैं क्या पुछ रखा है example 35 evaluate pi by 6 to pi by 3 dx अप उन में 1 प्लस under the root tangent x थोड़ा इसको simplify कर ले tangent x को क्या लिख सकते है sin x by cos x यहाँ पे lc हम ले सकते है बटे के नीचे बटे टर्म है पलट चाहेगी और इसे हमने नाम दे दिया equation 1 का अब हम एक property यूज करेंगे अब हम इस property का यूज करेंगे अपने equation को solve करने में क्यों? क्योंकि अगर हम a-x रखते हैं तो आपके पास pi by 6 minus x कोई formula नहीं बन रहा और एकेला b रखने से भी कोई formula नहीं बन रहा बट जब हम इन दोनों को जोडेंगे तो ये pi by 2 बनेगा ये हमारे पास फूर्म ना बन जाएगा इसलिए हम इस property का use करेंगे यहां तक दुबारा देखिए हमने क्या क्या tangent को change किया sign upon cos में lsim layout term पलट दी है equation 1 आ चुकी है आगे देखिए कैसे करेंगे integration from pi by 6 से pi by 3 हमने integration की property रखी a plus b minus x a plus b minus x और यहां पे भी a plus b minus x अब इन दोनों को जोड रहे हैं तो ये pi by 2 बन रहा है और हमें पता है cos 90 minus theta sin theta यहां पे भी cos 90 minus theta 9 theta और यहां पे sin 90 minus theta cos theta एक ही बात है plus meter में तो आप change लिख सकते हैं यह आपके पास equation 2 आगी again adding 1 and 2 base same है सीधे add हो जाएंगी complete term कट गई एक बचा और एक का integration के आगे आपके पास x upper limit minus lower limit 2i की value के आगई है pi by 3 minus pi by 6 यहां पे LC हम ले लेते हैं यह बनेगा आपके पास pi by 6 2 multiply में है दूसरे side जाएगा divide में और pi by 12 यह आपका answer आजाएगा ठीक है बचे और अब देखते हैं आज के lecture का last sum example 36 evaluate 0 to pi by 2 log sin x equation 1 नाम दे दिया again वही property यूज की जो अभी हमने की थी a minus x a क्या है pi by 2 sin 90 minus x cos x equation 2 adding 1 and 2 दोनों को हमने क्या कर दिया add और अब हम करेंगे यह की property का use देखे कैसे करेंगे दोनों को add किया log m plus log n किसके बराबर होता है log m n के अभी यह simplify नहीं हुआ है अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर एक formula बना सकते हैं उसके रहे में 2 चाहिए तो हमने log 2 को add किया और log 2 को हमने क्या किया minus में यहाँ पर फिर property लगाई log m plus log n की log m n 2 sin x cos x यह किसके equal होता है sin 2 x के चीक है यहाँ पर log 2 और बच रहा है यह तो constant term है बाहर आ गई है term integration से 1 बचा और 1 का integration क्या होता है x यहाँ पर तो हमारे लगबग solve होई चुका है इसको solve करते हैं 2 x को क्या मान लिजे t मान लिजे तो यहाँ से 2 derivative with respect to x dt by dx के आ जाएगा यह 2 dx आपके पास क्या गया dt limit को भी t में change कर देते हैं जब x की value 0 है तो t की value भी 0 है जब x की value pi by 2 है तो t की value भी क्या है pi है तो अब यह किस में convert हो गया सारा t में convert हो गया चीक है यह तो constant है यहाँ यहाँ की simplification बसती है अब हमने एक property पढ़े थी अगर a to b f of x dx है वो किस की equal होता है a to b f of t dt के तो यहाँ पे t dt है तो यह x dx में भी convert हो सकता है और जैसे यह x dx में convert होगा यह हमारे पास किस की value आजाएगी integration i की ही value आजाएगी देखे कैसे आएगी हमारे पास आया 2i equal to 0 to pi 1 by 2 log sin t dt minus में pi by 2 log 2 अब हमने again integration की फिर एक property की अगर 0 to 2a f of x dx होता है तो उसे 2 time 0 to a fx dx में convert कर सकते हैं तो यहाँ पे pi था 2 बाहर ले आए और pi by 2 कर दिया 2 से 2 cancel out हो गया अब यह सारी value को t वाली को हम किस में replace कर सकते हैं x में और यह हमारे पास किस की value थी i की i plus का था दुसरी side गया minus में और यह सीधा ही हमारे पास किस की value आगी i की ठीक है बचे हमें दे रखा था log sin x हमने pi by 2 minus x करके log cos x किया दोनों ही equation को add किया formula बनाने के लिए log 2 को plus किया log 2 को minus किया तो एक formula हमें log sin 2 x का मिल गया और remaining यहाँ पे तो क्या था आपके पास constant था इसको simplify करने के लिए t में change किया t से वापस x में change किया जो i की value थी simplify करते ही हमें हमारा result मिल गया तो hope की बच्चों आपको यह example 7.11 के अच्छो से समझ में आगे होंगे description में से यह notes ले लीजेगा आगे slaves करने के लिए मेरे channel से जुड़े रहिए इसे like कीजे share कीजे subscribe कीजे thank you